कोल्डन के बीच इस बात का चारों टीमों को ध्यान रखना है जो आपको राशी दी जाएगी उसमें से ट्रॉपी इंक्लूट की जाएगी इस बात का ध्यान रखना है छे वर के समाप्ची के बाद स्कोर हो चुका है चम्वालिस रण लॉस आप फोर विकेट और आगे गभाद समारेगे प्रकाश धन्यवाद मलिक अच्छा ट्राइ किया था ओसा माने लेकिन हाइट थी गेंती और सिधा छे रण अब तक का जो लेखा जो का है वो इस प्रकार है छे ओवर चम्वालिस रण चार विकेट अपने कोटे का दूसरा और अपने टीम के और से साथ वावर लेकर आए है नवनीत स्ट्राइक पर है कृष्णा पवार नौस्ट्राइगेंड पर है अन्ना अगर दोनों ही बल्लेबास बारा गेंडे खेल लेते हैं तो कुछ सम्मान जनक स्कोर मैं आपको बता रहा था अभी अभी मैंने आपको बताया और ये नो गेंड है नो बॉल है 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 क्लियर दिखरा है हमारे केमरा मेन काफि सतर के फ्री हीट इसी 7 रन के साथ बढ़ती वी रन संक्या हुए 51 रन 6 और 51 रन, सात्वा और जारी है फ्री हीट, काफी लंबा गगन चुम्बी चक्का जिस तरह समय है जल्द से जल्द मैच को लेना है अंपार ध्यान दें आज के जो हमारे अंपार है पवन देशमुक गेंदे अभी विशेष है तेरा रन आचुके इस गेंद पर दो चक्के एक नो बॉल एक बार फिर से हवा में के दोरे जेरान तोहीद इलेवन की गाड़ी फिर से पट्री पे आती हुई काफी महेंगा और साबित होता हुआ है मलीक इसके बारे में आप क्या काइना है जो एक भाटनर्शीप की दरूरत थी वहां पर और अपने हाथ खोलते हुए क्रिश्णा पवार बखुभी जिस चैली के बलेबाद अपना काम यहां पे पूरे करते हुए प्रकाश काफी बले का किनारा लेकर सीधा बौंडरी लाइन के तरफ चार रन ओके अंपायर ने रिव्यू लिया है अंपायर रिव्यू है कृपए शांती बनाए रखें जिस दर्शक ने कैस्ट लिया हुन्हें इनाम मिल चुका है ने इनाम मिल चुका है झाल ए झाल ए गर लगो झाल नो बॉल नहीं एंपायर मैं जारी रखना है आपको इसी चार रन के साथ तोही दिलेवन की बढ़ती वी रन संक्या हुई है 67 रन जिस तरह से मैं आपको बता रहा था कृष्णा पवार आंद्रे रसल के नाम से जाने जाते हैं और वो ट्रेलर अभी आप आपको के सामने देख चुके हैं कापी महेंगा वर्षा भी तो हता हुआ नवनीत का माफ कीजिए यासिर कवर की दिशा में जाती हुई गेन देखना है कितने रन एक रन आसानी से बना लिया दूसरे का प्रया जरूर था लेकिन एडी काफी सतर कीपर इसी एक रन के साथ बढ़ती हुई रन संक्या हुई है 68 रन सातो आवर जारी एक सम्मान जनक स्कोर की ओर जाती हुई है तो ही दिलेवन मलिक परकास इस्टी की उम्मीद थी के कड़ा मुकाबला हो और वो ही यहाँ पर अपने बलेबाजी का जोहर दिखाते हुए दोने बलेबाज अन्ना और उनका साथ देरे कृष्णा पवार प्रकाश हलके आतों से फ्लिक कर दिया सीधा बांडर लाएं के तरफ चारन डीजे हमारे मेमाने अतीती है विजय भोयर जोके मिस्टर रेशिया बॉडी बिल्डिंग चेंपियन के विजयता इनका स्वागत है काफी दिशाहिन गेन बाजी वाइड एक और अतीरिक रन तो ही 11 के खाते में जुड़ता हुआ इसी एक रन के साथ बढ़ती हुई रन संक्या हुई है 73 रन काफी महेंगा वर साबित होता हुआ हवा में गोमादिया लेक्ष्टम की दिशा में जाती हुई गेन एक रन पूरा किया इसी एक रन के साथ और की समाप्ती साथ और की समाप्ती के बाद 74 रन चार विकेट तीस रन आये हैं इस ओर में काफी महेंगा वर कहूंगा मैं मलिक जिस प्रकार से ओसमा अशर साजीद अलतमश और असकरी ने जिस प्रकार से तोही दिलेवन को अभी तक के रोक रखा था रन बनाने के लिए लेकिन इस ओर में सब उमीदों पर पानी फेर दिया इसके बारे में आपका क्या काई ना है मलिक शुक्रिया अब प्रकास दोनें इंपार से घुदर से मैंच को थो फास लेने बाद का ध्यान रखे डिजे अब टो में रखागा अब था सब्सक्राइब अब शूक्रिया अब श्रश्च वाली और लेस्वे भूए इस बार कापी उचा फिल दर उसके नीचे साज दलतमा जरूर है और विकेट का पतन यहां पर जब यहां माजी समाजीक कारेकर संतोजी चावरे और जो ट्रोनामेन कमिटी के अद्धेक्ष राजा भाय डेंडूले उपाद्धेक्ष मंगेज धीके और जो सचुवे नरेश सोनवान अस्टोशियन टेनिस उपाद्धेक्ष कि अधाये खान साब का इम्रान खान साब गेन बाज असकरी का भी प्रभाईट क्या अपने गेन बाजी से इस बार पहली गेन उठा के मारा का प्रयास दरूर के तो हलका साइज लगता हुआ श्ट्राइक यहां पर रोटेट होता हुआ बैन फार्म बालेवाज इस बार श्ट्राइक पर आते हुए और यहां पर जो मैनत बस्रीद दी जाएंगे अनुराग भोध देश में इनके उर से 31,000 रुपए हर मैच में जो मैने देते हैं हमरे राजिक भए एमार बिक्स वाले खोला पूर से बिलॉंग करते हैं श्ट्राइक पर इस बार कृष्णा पवार और गेन बादाश करी इस बार काप यह क्लक शॉट्ट खेल दिया अच्छी फिल्डिंग यहां पर और यहां पर श्ट्राइक पर आना जाते थे किष्णा पवार इस लिए सिक्रपाइस किया यहां पर इम्रान खास आपने अगर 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 निराशों के वापस यहां पर जाना होगा हुआ है हुआ है यहां हुआ है अगर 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 शॉब्स श्राइक पर है विभी क्रिष्णा पवारीन फाम बल्यबाज पिछली और में अपना जोहर दिखाया था किस तरह की बल्लेवाजी करते हैं क्रिश्णा पवार श्टाइक पर जरूर होगे ख़़ा मुकाबला होगा असकरी और क्रिश्णा पवार के बीच दोनों ही मज़े हुए खिलाडी जरूर है देखना इस बार गेन भारी होती है या बल्ला असकरी की गेन उठाके मारने का प्रयाज जरूर फिल्डर काफी दूर यहां पर रन लिन से मना गया है यहां पर क्रिश्णा पवार ने स्टाइक अपने हाथ में रखना चाहते है अस्कोर अब तक हो चुका है थमावा स्कोर सेवन्टी सिक्स अंतिम कुछ गेन आना बाकी शेष एक इसी स्विनिंग की जो मुकाबला यहां पर खोल्डन वर्सेस तोही देलेवान तौसीप भाई महबद की चायवाली जिसके ओनर है उनके साथ मैस को नियार रहे मुन्ना इस बार कापी लंबा शाड यहां पर कृष्ण पवार की प्यार से निकलता हुआ गगन जुबी चक्का डीजे आगे अंदर लाजवाब ऐसी बल्ले बाजी कृष्णा पवार है इन फॉर्म बल्ले बाज जो नशा यहां पर अभी जो डीजे वाले गाना बजा रहे थे दर्शकों के भी जो नशा है काफी दूर दूर से स्मयाच को देखने के लिए आ है कि तीरा गेंदों पर चर्टिशन अप तक बना के खिर रहे कृष्णा पवार माने का प्रया आप विकेट यहां पर अंतीम गेंग पर आउट किया यहां पर कि बैसी रन बनाए है यहां पर तोई देले बनने और त्रेसी रन कि बैसी रनए है यहां पर एंतीम गेंग March झाल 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 झाल